इस मामले को लेकर निशिकांत दुबे की ओर से क्या कुछ कहा गया वो भी हम आपको सुनवाते हैं।
में कहाँ क्या चूक हुई है इसके बारे में तो अभी मैं कुछ नहीं बोलूँगा, क्योंकि हमारी पहली प्राथमिकता जो 48 लोग कल से फंसे हुए थे और जिसमें से मैक्सिमम लोगों को हम लोग पानी भी नहीं पहुंचा पाए, वो कैसे स्वशरीर स्वकुशल हमारे बीच में आ जाए, हमारी प्रथम प्रायोरिटी वही थी। इस तरह से इस घटना की जानकारी भी मैंने माननीय गृह मंत्री जी को बताया, गृह सचिव जी को बताया। गृह सचिव जी ने चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा, उसके पहले मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा था और गृह मंत्री जी लगातार इस घटनाक्रम पर जो है नज़र बनाए हुए थे। कल रात भी उन्होंने फ़ोन किया था, आज सुबह भी उन्होंने फ़ोन किया और उन्हीं के प्रयास से, क्योंकि पहली बार मुझे लगता है कि देश में ऐसा हुआ होगा कि किसी ऑपरेशन में एयरफोर्स भी है, आर्मी भी है, एनडीआरएफ भी है और आईटीबीपी भी है, सभी फोर्स अपने आप में सक्षम फोर्स है। ये चारों ने एक ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन बनाया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ और आप देख रहे हैं कि रात से ही ये ऑपरेशन चल रहा है और सुबह से अब सक्सेसफुल है और अब ये ऑपरेशन अंतिम मैदान पर है, कगार पर है। अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मुझे लगता है कि 26-27 लोगों को हम निकाल चुके हैं, अब 20-21 लोग बचे हुए हैं क्योंकि 48 लोग थे। तो हमारी पहली प्राथमिकता वही है और मैं लगातार यहाँ कैंप किए हुए हूँ, 8 बजे से मैं कहीं गया भी नहीं और मुझे लगता है कि यहाँ बैठने का एक प्रभाव ये है कि चूंकि व्यक्तिगत तौर पर मैं सबको जानता हूँ और माननीय गृह मंत्री जी चूंकि कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, तो चाहे गृह सचिव साहब हों, चाहे एनडीआरएफ के हेड हो, चाहे आर्मी के हेड हो, सबों से लगातार बातचीत हो रही है। तो मुझे लगता है कि हम सबों का जान बचाने में कामयाब हो। आपने ठीक ही कहा ना कि मकसद एक ही है और उस मकसद में मेरे सोचने का ढंग अलग है, दूसरों का सोचने का ढंग अलग है। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि कल प्रशासन को मैं कह रहा था कि कल जो 10-12 लोग बचाए गए, जो रेस्क्यू हुए, वो स्थानीय लोगों के कारण हुए। स्थानीय लोगों से जो मेरी बातचीत हुई, स्थानीय लोग ये कह रहे थे कि यदि उनको आप अच्छी सुविधा दे देंगे तो 4 केबिन जो है वो अपने दम पर खाली कर सकते हैं। प्रशासन कल से मेरी बात नहीं मान रहा था और आज आप समझिए कि मैं आपको एक सूचना दे दूं कि आज 2 केबिन जो है फिर उसी स्थानीय लोगों के कारण जो एनडीआरएफ और आईटीबीपी ने उसको सपोर्ट किया। मैंने एनडीआरएफ के डीजी से बात किया तो 24 घंटे बाद प्रशासन को फाइनली वही काम करना पड़ा, स्थानीय लोगों का इशारा लेना पड़ा और वही लोग रेस्क्यू करके लाए। तो यदि ये घटनाक्रम है, मैं प्रशासनिक अधिकारी आते हैं और जाते हैं, उनको यहाँ के भौगोलिक स्थिति के बारे में, इन यहाँ के व्यक्तियों के बारे में उनको जानकारी नहीं होती। और मैं ये नहीं कहता कि उनका कोई दोष है, क्योंकि उनकी पोस्टिंग साल भर, 2 साल, 3 साल।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। news11 bharat, सच है तो दिखेगा।